Hey everyone, welcome back to my channel. आज बनाते हैं क्विक एंड इजी नाश्ते की रेसिपी bread toast, वो भी चार अलग अलग तरीकों से। सबसे पहले creamy चना toast, उसके बाद hummus toast, फिर Dahi toast और पिंक hummus toast. बहुत ही interesting, beautiful and multipurpose recipe है, तो चलिए शुरू करते हैं। Creamy चना toast बनाने के लिए सबसे पहले चने को रोस्ट करेंगे। उबले हुए चने में डालेंगे चॉप्ड गार्लिक, ऑलिव ऑयल या कोई भी तेल, स्वाद अनुसार नमक, लाल मिर्च पाउडर, चना मसाला, नींबू का रस और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी इसे पैन में रोस्ट करेंगे या फिर क्रिस्पी होने तक इसे बेक कर लेंगे। फिर हम बनाएंगे एक स्प्रेड, जिसके लिए ब्लेंडर जार में डालेंगे पनीर, थोड़ा सा दही, नमक और इसे ब्लेंड कर लेंगे। ध्यान रखें हमें पानी नहीं डालना है, कुछ इस तरीके का थिक स्प्रेड बन जाना चाहिए। अभी ब्रेड स्लाइस को toast करेंगे, ऊपर से लगाएंगे ये मिक्सचर, रोस्ट किए हुए चने, ऑलिव ऑयल, डालेंगे हरा धनिया, तिल और चिली फ्लेक्स स्प्रिंकल करेंगे, फिर इसे कट करेंगे और तुरंत सर्व करें। नेक्स्ट बनाते हैं hummus toast. इसके लिए हमस की रेसिपी आप मेरे channel पर देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ब्रेड स्लाइस को toast करेंगे, जनरस अमाउंट में हमस को स्प्रेड कर देंगे। फिर इसके ऊपर रखेंगे खीरे के स्लाइसेस, टमाटर के स्लाइसेस, क्रम्बल किया हुआ पनीर या फिर चीज़, डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, स्प्रिंकल करेंगे तिल और चिली फ्लेक्स के साथ और ये आपका क्विक स्नैक बनकर तैयार है। हमारी नेक्स्ट रेसिपी है Dahi toast. इसके लिए लेंगे हंग कर्ड, जिसे toast किए हुए ब्रेड स्लाइस पर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। ऊपर से रखेंगे टमाटर के स्लाइसेस, डालेंगे ऑलिव ऑयल, ये टोटली ऑप्शनल है। फिर इसमें जाएगा स्वाद अनुसार नमक, काली मिर्च पाउडर, रखेंगे कुछ खीरे के स्लाइसेस, ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे तिल और चिली फ्लेक्स। इसे कट करें और तुरंत सर्व करें। बहुत ही इजी है, एक बार ट्राई करना तो बनता है। लास्ट में बनाते हैं पिंक hummus toast. हमस की रेसिपी आप मेरे channel पर देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सुपर इजी रेसिपी है, बस टोस्टेड ब्रेड स्लाइस पर हमस को स्प्रेड करें, ऊपर से रखें खीरे के स्लाइसेस, डालेंगे ऑलिव ऑयल, स्प्रिंकल करेंगे तिल, चिली फ्लेक्स और धनिया। ये सुंदर सा toast बनकर तैयार है।